नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? आशा है आप सबी लोग कुशल पूर्वक होंगे। बच्चों, कल की वीडियो में हमने व्याकरण पुस्तक से एक नया अध्याय विशेशड पढ़ा था। आज हम उसी पार्ट से सम्बंधित कुछ अभ्यास प्रश्न हल करेंगे। तो चलिए आईए शुरू करते हैं। अभ्यास कार ये। हमारा पहला प्रश्न है चित्रों के लिए सही विशेशता बताने वाले शब्द छाट कर लिखिए। इसमें आपको करना क्या है यहाँ पर कुछ चित्र दिये गए हैं। और उनके सामने कुछ विशेशण सब्द भी दिये गए हैं। आपको सही विशेशण सब्द खाले स्थान में लिखने हैं। पहला चित्र है टमाटर। यहाँ पर आप टमाटर देख रहे हैं। यहाँ पर दो वी कर्प हैं पहला है लाल और दूसरा है पीले तो यहाँ पर हम लिखेंगे लाल टमाटर कैसे हैं लाल हमारा आगला चित्र है रुमाल यहाँ पर हमको रूमाल की संख्या लिखनी हैं यहां पर कितने रूमाल हैं दो भी कल्प दिये गए हैं पहला है 16 और दूसरा है 12 तो हम इसको देखते हैं रूमाल के संख्या कितनी हैं एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा तो हम लिखेंगे खाले अस्थान में बारा अगला चित्र है अमरूद अब अमरूद कैसे हैं खटे हैं या फिर मीठे तो हम लिखेंगे यहां पर मीठे अमरूद मीठे हैं हमारा अगला प्रश्ण है शब्दों का उचित मिलान केजिए यहां पर कुछ विशेशण शब्द दिये गए हैं और कुछ शब्द दिये गए हैं आपको उन विशेशण सब्दों को उन शब्दों से जोड़ना है तो यहां पर एक उधारण भी दिया गया है मोटा मोटा का सही शब्द क्या होगा आदमी अगला है पीला पीला को हम किस से मिलाएंगे जंडा आम बिल्ली तो हम पीला को यहां पर मिलाएंगे आम से तिरंगा तिरंगा क्या है तिरंगा को किस से मिलाएंगे जंडा से तिरंगा को हम जंडा से मिलाएंगे अगला है काली काली को हम बिल्ली से मिला देंगे हमारा अगला प्रश्ण है रिक्त स्थान में उच्चित शब्द चुन कर लिखिए यहाँ पर कुछ अधूरे वाग की दिये गए हैं और उनके सामने दो-दो विकल्प दिये गए हैं उनमें से जो सही विकल्प होंगे उनहें आपको खाली स्थान में लिखना है तो हमारा पहला वाक्य है इमली खाली स्थान है उसके सामने दो विकल्प दिये गए हैं सुन्दर खटी तो आपको पता है इमली कैसी होती है खटी हम यहाँ खालिय स्थान में लिखेंगे खटी अगला है सडक खालिय स्थान है दो विकल्प इसके आगे भी दिये गए है पहला है चोड़ी और दूसरा है मोटी आपको पता है सडक चोड़ी होती है ना कि मोटी तो यहाँ पर हम लिखेंगे चोड़ी अगला है फुटबॉल खाली स्थान है उसके लिए भी दो विकल्प है पहला है मुलायम और दूसरा है गोल आप लोग को पता है फुटबॉल कैसी होती है गोल तो इसका सही विकल्प हम लिखेंगे गोल फिर अगला है सचिन खाली स्थान है इसके आगे भी दो विकल्प दिये गए है, पहला है सच्चा और दूसरा है पुराना, तो इसका सही विकल्प होगा, सच्चा, सचिन, सच्चा है ग्रीकारिय सही वाक्य के सामने सही तथा गलत वाक्य के सामने गलत का चिन है लगाईए यहाँ पर आपको क्या करना है नीचे कुछ वाक के दिये गए हैं आपको उनको पढ़ना है और इनमें से जो वाक के सही है उसके सामने सही का निशान और जो वाक के गलत है उसके सामने आप गलत का निशान लगाएंगे तो बच्चों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही, कल की वीडियो में हम एक नया अध्याय शुरू करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद